कैसे हो आप लोग? आप सभी को सबसे पहले तो दिवाली, छठ पूजा की बहुत बहुत ज़्यादा शुभकामनाएँ। गोवर्धन पूजा और भाई दूज भी इन त्योहारों का हिस्सा होते हैं, तो उन सब की भी आपको ढेर सारी शुभकामनाएँ। देखिए, त्योहारों का सीज़न है, मौज मस्ती चलेगी, खूब करिए, खूब अच्छे से अपने फैमिली के साथ अपना टाइम स्पेंड करिए, लेकिन हाँ, पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं इस वीडियो को शूट कर रही हूँ। मेरे पास भी टाइम था, पिछले कुछ दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी क्योंकि मेरा रूटीन जो है वो बहुत ज़्यादा हेक्टिक था, बैक टू बैक शेड्यूल लगे हुए थे, काम कर रही थी मैं, तो इस वजह से today I got time, so I started recording a video and this is the second part of the previous video which I have uploaded earlier. I hope you all have watch that video. अगर अभी भी आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाके आप चेक कर सकते हैं, Geography का वो वीडियो था। And today I am going to record a second part of the same chapter, that is हमारा सौरमंडल। ठीक है, तो आप सभी से, से रिक्वेस्ट है कि इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके जितने ज़्यादा लाइक्स मिलते हैं, जितने ज़्यादा कमेंट मिलते हैं, मुझे मोटिवेशन होती है और मैं रेडी हो जाती हूँ फिर से नई एनर्जी के साथ वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने अर्थ तक पढ़ लिया था, इस बार हम चंद्रमा के बारे में पढ़ेंगे। तो जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं कि मैंने पहले ही आधी जो है तैयारी कर ली थी, सारी चीज़ें जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है वो, अ, अंडरलाइन करके मैंने आपके लिए रख दिया है, ताकि आपको बहुत ज़्यादा एनसीईआरटी में टाइम वेस्ट ना करना पड़े और आप इम्पोर्टेंट चीज़ जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, पेपर ओरिएंटेड है, आपको वही मिल जाए और आप उसको अच्छे से लर्न और रिवाइज़ कर पाएँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये चंद्रमा के बारे में है कि जो हमारी पृथ्वी के पास केवल एक ही उपग्रह है और उसका नाम है चंद्रमा। इसका जो व्यास या डायमीटर जिसे हम बोलते हैं वो पृथ्वी के डायमीटर का केवल एक चौथाई है, वन फोर्थ जिसे हम बोलते हैं। यह इतना बड़ा इसलिए प्रतीत होता है क्योंकि यह हमारे ग्रह से अन्य खगोलीय पिंडों की अपेक्षा नज़दीक है। ऑब्वियसली जो चीज़ हमारे पास में होती है वो हमें बड़ी दिखाई देती है और जो, जिसकी डिस्टेंस ज़्यादा होती है, जो दूर होती है, वो हमें साइज़ में छोटी नज़र आती है। तो उसके बाद जो एक यहाँ पर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट था which I have not marked कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग जो थे वो पहले ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को सबसे पहले चंद्रमा की सतह पर कदम रखा। अब यहाँ पे आप ये देखिए कि नील, ये क्वेश्चन आ जाता है कि नील आर्मस्ट्रॉन्ग ने किसकी, कौन से ग्रह या उपग्रह की सतह पर कदम रखा, तो वो है चंद्रमा। और कभी-कभी ईयर भी पूछ लेते हैं, तो दैट इज़ 1969। आगे बढ़ेंगे कि उपग्रह या अब उपग्रहों के बारे में हम देख लेते हैं कि उपग्रह एक खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी प्रकार चक्कर लगाते हैं जिस प्रकार ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो अभी जो मैंने आपको पहले बताया था कि जो सूर्य है वो एक तारा है जो स्वयं के प्रकाश से प्रकाशित प्रकाशमान है। और इसके चारों तरफ़ जो है सौर परिवार में ग्रह चक्कर लगाते हैं और उपग्रह उनको बोलते हैं जो ग्रहों की चक्कर लगाते हैं। तो I hope ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो चुका होगा। कुछ उपग्रह जो है वो प्राकृतिक होते हैं और कुछ होते हैं मानव निर्मित, आर्टिफिशियल। तो वो कृत्रिम पिंड हैं मानव निर्मित उपग्रह। यह वैज्ञानिकों के द्वारा बनाया गया है, जिसका उपयोग ब्रह्मांड के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए पृथ्वी पर संचार माध्यम के लिए किया जाता है। आप आप कई बार देखते होंगे कि ये उपग्रह लॉन्च हुआ, वो सैटेलाइट लॉन्च हुई। तो इस तरह से ये सब चीज़ें जो हैं वो कम्युनिकेशन के लिए और जो हमारी गैलेक्सी है, हमारी यूनिवर्स है, उसके बारे में नई नई जानकारियाँ जुटाने के लिए इन सबको भेजा जाता है। पृथ्वी की कक्षा में स्थापित कर दिया जाता है। ये सभी जो सैटेलाइट्स हैं उनको रॉकेट के द्वारा स्पेस में भेजते हैं और जो हमारे अर्थ का जो ऑर्बिट है उसमें हम इसको फिक्स कर देते हैं। अंतरिक्ष में उपस्थित कुछ भारतीय उपग्रह हैं, इनसैट, ये एग्जाम्पल्स हैं सैटेलाइट्स के, जैसे इनसैट है, आईआरएस है और एडुसेट है। ये हमारा पहला 2004 में लॉन्च किया हुआ हमारा पहला शिक्षा की जानकारी प्राप्त करने के लिए भेजा गया पहला सैटेलाइट था। आगे बढ़ेंगे। आकाशगंगाएँ मिलकर ब्रह्मांड का निर्माण करती हैं। ब्रह्मांड की विशालता की कल्पना करना अत्यधिक कठिन है और वैज्ञानिक अभी भी इस बारे में जानकारी एकत्र करने में जुटे हुए हैं। तो ब्रह्मांड जो एक ग्रुप है वो है कई आकाशगंगाओं का। इस तरह से आप इस फिगर में देख सकते हैं कि सबसे पहले अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ़ अर्थ सौरमंडल में है, सौरमंडल आकाशगंगा में है और आकाशगंगाएँ जो हैं वो ब्रह्मांड में हैं और हम जो हैं पृथ्वी पर हैं। ठीक है, तो ये एक सीक्वेंस है कि इंसान इंसान किस पर है? पृथ्वी। और पृथ्वी का अस्तित्व कहाँ पर है? सौरमंडल का एक सदस्य है। और सौरमंडल किसमें स्थित है? वो आकाश गंगाओं का पार्ट है और आकाश गंगा जो पार्ट है वो है ब्रह्मांड का। तो इस तरह से पूरे ब्रह्मांड की रचना होती है। यहाँ पर चंद्रमा से रिलेटेड कुछ और फैक्ट्स भी हैं कि जो चंद्रमा है वो पृथ्वी का एक चक्कर सत, लगभग सत्ताईस दिन में पूरा करता है। पृथ्वी जो है वो सूर्य का चक्कर चौबीस घंटे में लगाती है और जो वार्षिक उसका जो परिभ्रमण काल है वो है तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे, जैसा कि मैं आपको पहले ही बता बता चुकी हूँ। तो चंद्रमा का जो चक्कर या परिक्रमण काल है वो सत्ताईस दिन में पूरा करता है। लगभग इतने ही समय में अपनी अक्ष पर एक चक्कर भी पूरा कर लेता है। इसके परिणाम स्वरूप पृथ्वी से हमें चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई देता है। चंद्रमा की परिस्थितियाँ जीवन के लिए अनुकूल नहीं हैं। इसकी सतह पर पर्वत, मैदान, गड्ढे हैं जो चंद्रमा की सतह पर छाया बनाते हैं और पूर्णिमा के दिन चंद्रमा पर इनकी छाया को देखा जा सकता है। तो अब अब की बार जब पूर्णिमा का चाँद निकले तो आप देखिएगा जो चाँद पर काले काले धब्बे दिखाई देते हैं, दरअसल वो कोई धब्बा नहीं है, वो चंद्रमा पर पाए जाने वाले, उसकी सतह पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पर्वत, मैदान, गड्ढे या हम यूँ कहें कि अनियमित सरफेस है, जो वहाँ पे जो उसकी छाया बना देते हैं, क्योंकि चंद्रमा का स्वयं का तो कोई प्रकाश है नहीं, वो सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होता है, इसीलिए ये छाया हमें पूर्ण पूर्णमासी के दिन दिखने लगती है। क्षुद्र ग्रह। तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अतिरिक्त असंख्य छोटे पिंड भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। इन पिंडों को क्षुद्र ग्रह कहते हैं। ये मंगल एवं बृहस्पति की कक्षाओं के बीच में पाए जाते हैं। यहाँ पर एक पॉइंट बहुत ज़्यादा नोट करने के लिए या माइंड में रखने की ज़रूरत है कि जो क्षुद्र ग्रह होते हैं, ये किन दो ग्रहों के बीच में पाए जाते हैं? तो मंगल और बृहस्पति, ठीक है? ये छोटे छोटे पिंड होते हैं। ऐसा कहा जा सकता है कि ये जो क्षुद्र ग्रह हैं वो ग्रहों के ही भाग हैं, जो कि बहुत वर्ष पहले विस्फोट के बाद ग्रहों से टूटकर अलग हो गए थे। कई बार विस्फोट हुआ है, ग्रहों से टकरा गए हैं, तो वो छोटे छोटे जो टुकड़े हैं वो अभी भी घूम रहे हैं और ज़्यादातर वो घूमते हुए कहाँ पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच। उल्का पिंडों के बारे में जानते हैं। उल्का पिंड क्या होते हैं? सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़ों को उल्का पिंड कहते हैं। किसके चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं? सूर्य के चारों ओर। कभी कभी ये उल्का पिंड पृथ्वी के इतने नज़दीक आ जाते हैं कि इनकी प्रवृत्ति पृथ्वी पर गिरने की होती है। इस प्रक्रिया के दौरान वायु के साथ घर्षण होने के कारण ये गर्म होकर जल जाते हैं और उसके परिणाम स्वरूप चमकदार प्रकाश उत्पन्न होता है। कभी कभी कोई उल्कापिंड पूरी तरह जले बिना पृथ्वी पर गिरती है और धरातल पर गड्ढे बन जाते हैं। अब हम आकाशगंगा के बारे में यहाँ पर जानकारी ले लेंगे कि खुले आकाश में एक ओर से दूसरी ओर तक फैली हुई एक सफ़ेद चौड़ी पट्टी की तरह चमकदार रास्ता कभी-कभी हमें दिखाई देता है। ये हमें तभी दिखाई देता है जब हमें हमारी रात जब हम देख रहे हों बिल्कुल साफ हो, तारे हमें बिल्कुल साफ चमचमाते हुए दिख रहे हों, बादल ना हो अगर उसमें, तो ये हमें एक सफ़ेद चौड़ी पट्टी दिखाई देने लगती है। ये लाखों तारों का समूह होती है और इसी पट्टी को हम आकाशगंगा कहते हैं। और हम, हमारी पृथ्वी जिस आकाशगंगा में स्थित है उस आकाशगंगा का नाम है मिल्की वे। और हमारा जो सौरमंडल है वो भी इसी आकाशगंगा का भाग है, ठीक है। तो इस तरह से आकाशगंगा, उल्कापिंड और क्षुद्र ग्रहों का कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया है। इस तरह से ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। मिलेंगे अगली वीडियो में नए चैप्टर के साथ। रिवीजन करते रहिए और बने रहिए इस चैनल में। साथ ही जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इसको शेयर भी करिए चैनल को, ताकि दूसरे लोग भी अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड रिलेटेड जो इम्पोर्टेंट मटेरियल है एनसीईआरटी का, उससे वंचित ना रह जाएं। ठीक है, तब तक के लिए बाय बाय। और आप सभी को एक बार फिर से दीपावली, गोवर्धन पूजा, भाई दूज और छठ पर्व की ढेरों शुभकामनाएं। नमस्कार।